नमस्कार दोस्तों, apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। अमिताभ बच्चन के बेटे अभिषेक बच्चन, जिन्हें हम अच्छी तरह से जानते हैं, और उनकी पत्नी ऐश्वर्या राय, यह भी हम जानते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि अमिताभ बच्चन ने अभिषेक बच्चन की शादी में कितना खर्च किया था। आपको बता दें कि अमिताभ बच्चन ने अभिषेक और ऐश्वर्या की शादी 20 अप्रैल 2007 को की थी और आपको बता दें कि इस शादी में बढ़ चढ़कर खर्चा हुआ था। आपको बता दें कि अमिताभ बच्चन ने इस शादी में करीबन 6 करोड़ रुपए खर्च किया था और वहीं ऐश्वर्या राय ने इस शादी में 75 लाख की साड़ी पहनी थी। मीडिया की माने तो इस शादी में जो भी खर्चा हुआ अमिताभ बच्चन ने उसे काफ़ी बढ़ चढ़ कर किया। आपको बता दें कि ऐसी शादी बॉलीवुड में आज तक नहीं हुई है। ऐश्वर्या राय और अभिषेक बच्चन ने एक साथ करीबन 6 फिल्मों में काम किया और इसके बाद वह जीवन साथी बन गए। आपको बता दें कि आज के समय में सबसे बड़ा स्टार परिवार अमिताभ बच्चन का ही है, जहां पर एक से बढ़कर एक स्टार मौजूद है। बात रईसियत की की जाए तो सबसे अमीर अमिताभ बच्चन ही हैं। उनकी नेटवर्थ करीबन 3500 करोड़ से भी ज़्यादा की बताई जाती है। आपको बता दें कि ऐश्वर्या राय ने भी अपनी शादी में काफ़ी अच्छा खासा खर्चा किया था और हनीमून पर ऐश्वर्या राय और अभिषेक बच्चन यूरोप गए थे। हम आशा करते हैं ये जानकारी आपको रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।